तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके किसकी लुकिंग होने वाली है हमारी बाइक पे यहाँ पर मैं बात करूँ कि आप इसको कौन-कौन सी बाइक में इंस्टॉल कर सकते हैं यहाँ पर जो फेरिंग वाली बाइक से उन सभी में आप इसको इंस्टॉल कर पाएंगे यहाँ पर यह काफी पैरे-पैरे कीचेंस हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों मैं इन कीचेंस को अपने जो वीवर्स हैं उनको दूंगा जो भी मुझे मिलेंगे दोस्तों यहाँ पर हमारा जब भी meetup होगा तो वहाँ पर मैं अपने viewers को यह provide कराता रहूँगा तो I hope so कि आपको यह अच्छे लगेंगे मुझे इसकी जो quality है वो काफी बहतरी लग रही है तो चलिए अब मैं इस सबी को side कर देता है तो अब यहाँ पर बात करते हैं Aero Canard Winglet की तो यहाँ पर जो quality है दोस्तों काफी अच्छी की quality है ABS fabric से बना हुआ है यहाँ पर 3mm tape मिलती है जो की काफी अच्छे से fix होती है हमारी bike के अंदर तो यहाँ पर not even आप इनको R15 V3 के अंदर install कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों डोस्तों अपाचे आच्छे के अंदर भी install कर सकते हैं तो यहाँ पर काफी अप्सेंन्स मिल जाते हैं बाइक के अंदर जिनके अंदर इनको easily install कर पाएंगे यहाँ पर दोस्तो इनका ऐटेस्ट भी ऊहाथा उसके अधे पर जो इनका aero això high वाग रहता है aerodynamic का तो यहां पर जो पर side things के अंदर यह जब install हो जाते हैं उसके बाद जो हमारी bike का look हो काफी ज़्यादा look enhance हो जाता है दोस्तों यहां पर बात करें इसकी installation की तो जो इसकी installation हो भी काफी simple सी installation है दोस्तों मैं आपको completely steps बताऊंगा कि आपको किस तरीके से इनको install करन है साथ ही मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहूं अगर आपने ceramic coating अपनी bike पर करा रखी है तो यहां पर आप इसको बाई मत करिए क्योंकि दोस्तों यहां पर अच्छे से fix नहीं होगा उसके लिए या तो आपको पहले उसको ceramic coat को remove करना होगा उस जगे से तो क्या इसके प्रॉंस होंगे क्या इसके कौनस होंगे किस तरीके से इसको install करना है वो सब हम देखेंगी वीडियो के अंदर आगे की तरफ साथ ही दोस्तों अब हम यहां पर चलते हैं अपनी bike के पास और देखते हैं कि किस तरीके से इसका installation look आने वाला है साथ ही मैं इसका इक giveaway भी करू आपके लिए मैं काफी सारे excited giveaway लेकर आता रहता हूं दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप उसके पार्टिसिपेट करें तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है या फिर बुरा लगता है तो प्लीज आप नीचे comment box के अंदर मुझे बताइए कि आपको क्या चीज हमारी व मार्क है वो फिलाल हमने कुछ यहां पर सोचा है दोस्तों आप चाहें तो अपने according भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं कि आपको बैटर लुकिंग कहां पर लग रही है बट परसनली मैं इसको दो तीन जगह भी इसका सबसे अच्छा लुका रहा है यहां पर जो इसकी installation process है व यहां पर अपनी body पर clean करना है ताकि जो भी dirt material है वो काफी अच्छे से यहां पर निकल जाए ताकि जो आपको fixation है 3mm का वो काफी अच्छे से आ सके तो चलिए मैंने इसको यहां पर साफ कर लिया है आपको dry cloth लेना है चलिए मैं इसको side करता हूँ जब एरिया dry हो जाए उस इसको अब अच्छे से fix नहीं करूँगा मैं just put it करके देख रहा हूँ कि इसका better look कहां पर आने वाला है तो जैसे कि मैंने इसको भी यहां पर install किया मैंने थोड़ी C3mm tape अभी इसकी remove की है तो जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके कि इसकी looking होने वाली तो यहां पर मैं लैंस को switch करूँगा उसके बाद में आपको completely इसका look दिखाऊँगा तो यहां पर मैंने आपको बताया था कि मैं आपना पर अपना lens switch करूँगा तो जैसा आइस आप यहां पर देख पा रहे हैं अब हमारे जो बाइक का अब हमारे और आरोड़ी हैं कहसे सिल्लुक आने वाला है यहां पर थोड़ा लाइटिंग कंडिशन्स ओके नहीं है तो यहां पर इतना खासा भी पता नहीं चल रहा बट वीडियो इसके अंदर जब आप इसको देखेंगे तो आपको यह काफी पसंद आने वाला है सो चली अब मैं इसको यहां पर रिमूव करता हूँ यहां पर मैंने थोड़ा सा इसको 3mm टेप से यहां पर अभी इसको फिक्स किया हुआ है तो चली यहां पर यहां पर रिमूव हो चुका है यहां पर देख लेते हैं यहां पर R15 जैसे ही खतम होता है उसके पास के stick ring में हम यहां पर इसको fix करने वाले हैं तो यह थोड़ा आगी की तरफ लग रहा है अभी भी मुझे तो मैं इसको previously वाली position पर ही इसको थोड़ा fix करूँगा So finally मैं इसको इसी जगह प्लेस करने वाला हूँ जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर इसका मुझे काफी ज़्यदा अच्छा लुक लग रहा है आप चाहें तो अपनी preference के coding इसको कहीं भी install कर सकते हैं इसको install होने के बाद आपको 24 hours तक इसको छोड़ देना है तकि इसका जो glue है वो काफी अच्छे से fix हो सके यहां पर मैंने एक चीज़ पहले भी आपको बताई थी अगर आपकी यहां पर ceramic coat हो रहे किया टेफलोन coating हो रहे किया तो आप उसको अच्छे से clean करिए पहले अगर आप उसको यहां पर fix कर देंगे तो यहां पर अच्छे से fix नहीं रहेगा तो 3mm tape वहीं अच्छे से work करेगी जहां पर दोस्तों इसको एक अच्छे का सी surface में क्यों glossy surface होती है तो वहां पर यह अच्छे से fix नहीं होगा यहां पर मैं बात करूँ कि आप इसको कौन-कौन सी bike में install कर सकते हैं तो यहां पर जो fairing वाली bikes हैं उन सभी में आप इसको install कर पाएंगे यहां पर मैं कुछ आपको photos दिखा रहा हूं जैसा है कि आप यहां पर देख पार है काफी सारी ऐसी bike हैं जिनके अंदर आप यहां पर इस arrow canard winglet को install कर सकते हैं यहां पर इसका fiber काफी अच्छा लग रहा है बात करें इसके prone and cons की तो यहां पर pros की बात करें तो दोस्तों यहां पर हमारी जो bike की जो side looking है उसको थोड़ा और enhance करता है यहां पर अगर इसके cons की बात करें तो आप बोल सकते हैं दोस्तों कि अगर आपकी bike गिरती है तो यह easily निकल जाएगा यह definitely है कि तूटेगा तो नहीं क्योंकि ABS है बट यहां से जो इसकी 3 में कोई खासा फरक नहीं है अगर देखा जाए तो यहां पर एक इंच यह थोड़ा सा आगे है तो देखा जाए तो यह काफी अच्छा product है bike के लोगो काफी ज़्यादा enhance करता है बट अभी मैं इसको install नहीं करूंगा अपनी bike पे क्योंकि दोस्तों मैं इसका giveaway करने वाला तो उसके लिए मैंने आपको बताया है कि आप PGX को prefer कर सकते हैं काफी better quality के साथ ही deal करते हैं दूसरी तरफ वाला जो हमारा arrow dynamic है वो भी कुछ इसी तरीके से install होगा तो दूसरी तरफ दिखाने का कोई sense नहीं बनता दोस्तों अगर आपके मन में कोई doubt है इस arrow winglet के regarding तो आप म करनाड winglet क्यों चाहिए अगर मुझे यहाँ पर आपका comment अच्छा लगेगा तो यहाँ पर मैं आपके लिए dispatch कराऊंगा definitely तो वीडियो के जो results हैं वो मैं Instagram पर दोस्तों पोस्ट करूँगा तो यहाँ पर आपको हम Instagram पर follow करना होगा तो दोस्तों इसी तरीके के installation और इसी त वीडियो में तब तक के लिए stay tuned thank you